Japanese anime movie या Japanese anime series की सबसे गंदी बात मुझे यह लगती है कि आपको इतना emotional कर दे ही आप रोने पर मजबूर हो जाओगे नमस्कार दोस्तों इस उडिया में बात करने वाला हूँ I want to eat your pancreas movie के बारे में जो 2018 के अंदर आई थी अगर आप लोगों ने your name anime movie देखी है definitely यह movie आप लोगों को पसंद आने वाली है अगर your name आपको पसंद आई थी और मुझे नहीं लगता कि किसी को वह पसंद नहीं आई हो pancreas इसका मतलब होता है अगनाश्या जो हमारे एक शरीर का एक अंग होता है जिससे digestive enzyme ने कलते हैं कहानी की simple शब्दों में समझाओं तो एक ऐसी चीज़ जो हमारे पाचन यानि कोई खाना पचाने में हमारी मदद करती है simple शब्दों में अब यह चीज क्यों बताई है क्योंकि इसका महतो है इस movie में यह movie काफी जाज़ा अच्छी है आखिरकार हमें एक life का important lesson हमें सिखार के जाती है इस movie की कहानी की बात करूं तो इस movie के starting होते ही हमें एक पहली line सुनाई देती है जिसकी पहली line इसमें होती है इसमें कहा जाते है कि Sakura Yamauchi की death हो चुकी है और यह कहानी एक लड़का सुना रहा है अब उस लड़के का नाम है बट मैं वो नहीं बताने वाला क्योंकि इस movie के end ह होने पर आपको पता चलता है कि उस लड़के का नाम क्या है starting में यहीं बताना है कि Sakura की death होने वाली है death हो चुकी है और वो funeral में खड़े है और यह कोई spoiler नहीं सोचो की spoiler दे दिया spoiler तो मैं नहीं देने वाला हूं पावजूद इसके भी कि हमें पता चल जाने के बाद कि कौन बरने वाला है तब भी हम इस movie के end में रोने पर मजबूर हो जाते हैं यही तो सबसे बड़ी काबलियत है यही तो imagination की power है जिन्होंने इसे direct किया है जिन्होंने इसे right कि वो हमें at least रोने पर मजबूर कर देते हैं अपनी सिर्फ और सिर्फ कला के उपर साकूरा कैसे मरें क्यों मरें इन सब चीजों के लिए तो आपको यह anime movie देखनी पड़ेगी इसमें दो teenagers की कहाने दिखाए गई है एक तो साकूरा जिसकी जब death हो जाती है तो यह movie हमें पीछे जाकर हमें दिखाती है कि साकूरा यामुची अपनी real life में कैसी थी और साती सात एक लड़की की life जो इसमें बता रहा होता है कि उसकी जो classmate है साकूरा यामुची उसकी death हो चुके वो उसे एक इस anime movie के अंदर बहुत जाद एक boring सा जो किताबों के अंदर रहता है ऐसा दिखाया गया starting के अंदर साकूरा यामुची की एक बिमारी होती है pancreas के अंदर जिस इस लड़के के हाथ में लग जाती है और साकूरा की बिमारी के बारे में जो उसके माता-पिता को पता और इस लड़के को पता है क्योंकि साकूरा ने अपनी life जो है यह नहीं बता रहा कि मेरे मुचे कोई बिमारी या अपनी किसी भी best friend को क्योंकि वो किसी की सहानुई को बहुत अच्छे से enjoy करना चाहती है और यह इस लड़के को भी जीना सिखा देती है लड़का इसकी care करने लग जाता है और इसको इससे प्यार भी हो जाता है अगर मैं आप लोगों से यह कहूं कि आप लोगों के पास इतना ही time बचा है आपकी life का तो आप अपनी life कैसे जीना पसंद करोगे और सरे लोग यह कहेंगे कि वो उस time का use करेंगे अपनी पसंद की हर एक चीज वो करने में जो करना चाहते थे तो मैं यह कहना चाहता हूं कि यार देखो यार यह तो possible है नहीं कि आप लोगों को पता चल जाए बट एक चीज तो जो आप लोगों को पत जाओ और जिसको यह भी नहीं पता कि उसके पास अपनी time अपनी life का कितना time है मेरी नजरों में तो मैं यह कहूंगा कि यह दोनों ही इनसान एक समान है क्योंकि यार इन दोनों को आने वाला कल भी नहीं पता क्योंकि कल पता नहीं क्या हो जहें यह नहीं कह रहा है कि कल आने वाले कल के उपर टाल देते हैं जो हम आज कर सकते हैं जो चीज हमारे हाथ में आज है वो हम कर सकते हैं उसको कल के वेट पे क्यों रखना आज उसे क्यों नहीं complete कर लेते हैं और ये बात ये movie हमें बहुत अच्छे से सिखाती है साकूरा यामची इस लड़के को जीना अच्छ में बहुत जादा असर पड़ता है और इसलिए मैं anime movies को बहुत कम अब मतलब कि देखना तो बहुत जादा पसंद करता हूं लेकिन एक या दो दिन बाद छोड़ का मतलब थोड़ा सा उससे बाहर निकल पाऊं उसकी कहानी से बाहर निकल पाऊं ऐसे हालात में मुझे पहु को मिलेगा anime series या anime movie की सबसे अच्छी बात ही होती कि यह हर एक anime movie या series के साथ हमें कुछ ना कुछ हमारी life की importance हमें बताते हैं बहुत अच्छी चीज लगती है मुझे क्योंकि भारत की अगर मैं movies या series के बारे बात करूँ जिसमें एक particular agenda जलता है जो मैं सच में यार मुझे इसके वक्त भी डर लगता है कि यार इसके अंदर कुछ और चीज मत दिखा दो यार इसमें जात पात मत दिखाओ इसके अंदर तुम यार रिलीजियन मत दिखाओ तुम only entertainment दिखाओ ऐसी expectation तो भारत की movie या series ते आज की डेट में करना ही बेकार है तो बस आज के लिए इतना है ता इस वीडियो में thanks for watching this video मिलते है नेक्स वीडियो में जाहें